Hello friends, Winners Education Point में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में जो हमने मध्य प्रदेश स्पेशल सीरीज़ स्टार्ट की है, उसी के तहत आज का यह वीडियो लाया गया है, जिसमें हमने कल 10 प्रमुख राजवंशों के बारे में पढ़ा था। आज के इस वीडियो में हम 12 प्रमुख राजवंशों से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर कवर करेंगे। दोस्तों, इस वीडियो में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो काफ़ी सेलेक्टिव हैं और हमेशा आते रहते हैं, एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पोर्टेंट रहते हैं। तो दोस्तों, आप लोग जो है इन इन क्वेश्चंस को बार बार रिवीजन ज़रूर करते रहिएगा और साथ ही साथ इस वीडियो की क्वेश्चंस आपको और इसके बाद आपके लिए आंसर्स भी हमारे निःशुल्क टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कराए जाएंगे, तो उनके माध्यम से भी आप अभ्यास कर सकते हैं, तो आपकी डबल से तैयारी हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, हम शुरुआत करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। निम्न में से कौन सा मौर्यकालीन स्मारक है? मौर्यकालीन स्मारक निम्न में से कौन से हैं? तो आपके पास ऑप्शन है तोमैन का स्तूप, देवरा कोठार का स्तूप, कसरावद का स्तूप और ये सभी। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर है ये सभी, जो मध्य प्रदेश में मौर्यकालीन के ये सभी जो हैं प्रमुख राजवंश हैं, सॉरी प्रमुख स्मारक हैं, जिनमें से अब आपको ये बताना है तुमैन का स्तूप कहाँ मिला है, देवरा कोठार का कहाँ मिला है और कसरावद का स्तूप कहाँ मिला है। कसरावद का तो आपको पता होगा दोस्तों, कसरावद का जो स्तूप है वह खरगोन में है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कहाँ सम्राट अशोक द्वारा अपनी पत्नी कुमार देवी के लिए स्तूप का निर्माण किया गया था? कहाँ पर अशोक ने अपनी पत्नी कुमारा देवी, दोस्तों अशोक की जो एक पत्नी थी महादेवी, जिनका संबंध विदिशा से था महादेवी, और यह इनकी पत्नी है कुमार देवी, तो इनके लिए इन्होंने स्तूप का निर्माण किस जगह पर करवाया था? आपके पास ऑप्शन है गुना, उज्जैन, खरगोन और रायसेन। तो दोस्तों यह है उज्जैन, उज्जैन में करवाया था अशोक ने अपनी पत्नी कुमारा देव कुमार देवी के लिए स्तूप का निर्माण। नेक्स्ट है, मौर्य वंश के पतन के बाद मध्य प्रदेश के भूभाग पर किस वंश का अधिकार रहा? मौर्य वंश के पतन के बाद मध्य प्रदेश के भूभाग पर किस वंश का अधिकार रहा? ऑप्शन ए शक वंश, ऑप्शन बी नागवंश, ऑप्शन सी कुषाण वंश और ऑप्शन डी शुंग वंश। तो दोस्तों मौर्य वंश के पतन के बाद मध्य प्रदेश पर शुंग वंश का अधिकार रहा, शुंग वंश का अधिकार रहा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, शुंग वंश का संबंध, शुंग वंश मूलतः किससे संबंधित थे? शुंग वंश मूलतः कौन सी जगह से रिलेटेड रिलेट करते थे? आपके पास ऑप्शन है रायसेन, उज्जैन, होशंगाबाद और सतना। दोस्तों शुंग वंश का जो संबंध था वह उज्जैन से था, उज्जैन से था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा आता है। शुंग वंश का संबंध मध्य प्रदेश के किस जिले से था? तो यह था उज्जैन से संबंध।
नेक्स्ट है, किस शासक के काल में हेलियोडोरस ने गरुड़ स्तंभ का निर्माण कराया था? किस शासक के काल में हेलियोडोरस ने गरुड़ स्तंभ का निर्माण कराया था? अब आपको ऑप्शन में ये बताना है कि गरुड़ स्तंभ मध्य प्रदेश के किस जिले में है। तो दोस्तों गरुड़ स्तंभ मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में स्थित है। तो दोस्तों हेलियोडोरस ने गरुड़ स्तंभ का निर्माण मतलब भागभद्र उस समय के राजा थे, तो भागभद्र के समय में और हेलियोडोरस ने गरुड़ स्तंभ का निर्माण कराया था। आपके पास ऑप्शन तो पुष्यमित्र शुंग, अग्निमित्र और अशोक। तो दोस्तों यह नहीं है, इसका आंसर है भागभद्र। नेक्स्ट है, प्रदेश के सतना जिले में स्थित भरहुत बौद्ध स्तूप का पुनर्निर्माण किस वंश के शासकों ने कराया था? सतना जिले में स्थित, सबसे पहले आपका प्रश्न यही बनता है कि भरहुत बौद्ध स्तूप किस जिले में स्थित है? भरहुत बौद्ध स्तूप सतना जिले में स्थित है, सतना जिले में स्थित है। और इनका निर्माण किन शासकों द्वारा कराया गया? हिंद यवन, नागवंश, शकवंश और शुंगवंश। क्या है? हिंद यवन, नागवंश, शकवंश और शुंगवंश। तो दोस्तों यह कराया था शुंग वंश के शासकों ने, शुंग वंश के शासकों ने। नेक्स्ट है, सांची स्तूप में चार दीवारी और प्रवेश द्वार किस काल में निर्मित किए गए? दोस्तों आप चाहे तो इन क्वेश्चंस के स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। प्रश्न है, सांची स्तूप में चार दीवारी और प्रवेश द्वार किस काल में निर्मित किए गए? तो दोस्तों ऑप्शन है हिंद यवन काल, गुप्त काल, शुंग काल या मौर्य काल। इसमें मौर्य काल भी आ सकता है और अधिकतर बच्चे इसे मौर्य काल लगा भी देंगे क्योंकि जो आ, इनका निर्माण कराया था सांची के बौद्ध स्तूप तो अशोक ने कराया था और अशोक बेसिकली मौर्य वंश से रिलेटेड है, लेकिन आपको यह गलती नहीं करनी है। और इसका आंसर है शुंग वंश, शुंग काल से, शुंग काल में निर्मित किए गए। नेक्स्ट है, सातवाहन वंश के किस शासक ने, सातवाहन वंश के किस शासक ने विदिशा के शासक कण्व, देखिए सातवाहन वंश के किस शासक ने विदिशा के शासक कण्व, यहाँ स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, कण्व की स्पेलिंग आपको पेपर में यह आएगी, तो विदिशा के शासक कण्व को पराजित कर अपना आधिपत्य स्थापित किया था। ऑप्शन ए सातकर्णी प्रथम, option B Simuka, option C Yajnashri Satakarni और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो सातवाहन वंश के शासक सिमुक ने, दोस्तों क्या है, सातवाहन वंश के शासक सिमुक ने विदिशा के शासक कण्व वंश को हराकर अपना आधिपत्य स्थापित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, Winners Education Point की अधिकतम जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आप संपर्क कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो फ़ोन नंबर उस पर भी आप इंक्वायरी कर सकते हैं और निःशुल्क टेलीग्राम चैनल से आप कई सारे वीडियो की फ्री पीडीएफ पा सकते हैं। इस वीडियो की फ्री पीडीएफ भी आपको निःशुल्क टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध करा दी जाएगी, तो उसको आप वहां से डाउनलोड करके और अधिक से अधिक लोगों तक सर्कुलेट भी कर सकते हैं। आप अधिक से अधिक लोगों का तक फ्री में उस वीडियो को सर्कुलेट कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का लाभ हो। आ, हमारा नाइन्थ क्वेश्चन है, किस सातवन सातवाहन शासक का उल्लेख सांची स्तूप के दक्षिणी तोरण के शिलालेख में किया गया है? देखिए, किस सातवाहन शासक का उल्लेख सांची स्तूप के दक्षिणी तोरण के शिलालेख में किया गया है? इसमें कई सारे क्वेश्चंस बनते हैं। सबसे पहले तो सातवाहन शासक का नाम बताना है, फिर सातवाहन शासक का उल्लेख सांची स्तूप के दक्षिणी तोरण के शिलालेख में किया गया है। तो दोस्तों ऑप्शन है सिमुक, सातकर्णी, यज्ञश्री सातकर्णी और कोई नहीं। तो इसका आंसर है सातकर्णी का उल्लेख है जो विदिशा जिले के, सॉरी रायसेन जिले के सांची स्तूप के दक्षिणी तोरण में उल्लेख है, तो इनका नाम है सातकर्णी। नेक्स्ट है, शुंग वंश के अंतिम शासक कौन थे? शुंग वंश के अंतिम शासक कौन थे? Option A Vishnugupta, option A Vishnugupta, option B Harisena, option C Devabhuti और ऑप्शन डी विष्णुगुप्त। तो दोस्तों शुंग वंश के अंतिम शासक का नाम है देवभूति। देवभूति शुंग वंश के अंतिम शासक का नाम है देवभूति। नेक्स्ट है एरण। एरण जो कि सागर जिले में स्थित एक स्थान है। एरण का दोस्तों प्रागैतिहासिक महत्व भी है और एरण एरण जो सागर में स्थित स्थान है उसका संबंध किस काल से है? ऑप्शन ए नवपाषाण काल, ऑप्शन बी मध्य पाषाण काल, ऑप्शन सी महापाषाण काल और ऑप्शन डी पुरापाषाण काल। दोस्तों इसका आंसर है नवपाषाण काल, नवपाषाण काल। नेक्स्ट है, लास्ट क्वेश्चन हमारा ये है, भानुगुप्त अभिलेख किस स्थान से प्राप्त हुआ? भानुगुप्त का जो अभिलेख है वह किस स्थान से प्राप्त हुआ? दोस्तों जो एरण है वह सती प्रथा के का, सती प्रथा का यहाँ पर सबसे पुराना साक्ष्य मिला है। सती प्रथा से संबंधित सबसे पुराना अभिलेख मिला है यहाँ पर एरण में, इसीलिए इसका महत्व है, याद रखिएगा। भानुगुप्त अभिलेख किस स्थान से प्राप्त है? Option A Kayatha Ujjain, option B Kasrawad Khargone, option C Eran Sagar, option D इनमें से कोई नहीं। भानुगुप्त दोस्तों, भानुगुप्त गुप्त वंश के जो शासक थे, गुप्त वंश के समय जो सती प्रथा का सबसे पुराना अभिलेख मिला है वह यहीं से मिला है, एरण सागर से। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। दोस्तों अगर इस सीरीज़ को आपको कंटिन्यू रखना है तो अधिक से अधिक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए, अधिक से अधिक लोगों तक इस वीडियो को फॉरवर्ड कीजिए और इस वीडियो की जो फ्री पीडीएफ रहेगी उसको भी आप अधिक से अधिक लोगों तक सर्कुलेट कीजिए। Thank you for watching friends. इसी प्रकार के अन्य वीडियो भी जल्दी हम मध्य प्रदेश की पूरी सीरीज ला रहे हैं ताकि आपकी 11 अप्रैल तक मध्य प्रदेश अच्छे से कवर हो जाए। Thank you for watching friends.